करीजिया ना विल्कम टू हमारे रह रहे हैं चिकन बर्रा के नहीं यहां पर मैंने हड़ी वाली चिकल ले लिए दो तंदूरी पीसिस लिया है मैंने जैसे मैं ने डीप कट लगा लिया है और दो विंग्स ली बीटन कॉर्ड लिया है एक लिम्बू का जूस लेमिन जूस लिया है मैंने एक लिम्बू का और इसके नहीं हम एक पेस्ट एडी करेंगे जहां पर वन लाज अनियं थी जिसे मैंने ब्राउन कर लिया है फो ग्रीन चिली है और फो टेबल स्पून कोरेंडर लीव्स इन तोनो का इन तीनों का हमें पेस्ट रेडी कर लेंगे एन 100 ग्राम अम्मूल बटर है मखन में इसे कुक करेंगे यहां पर हम चिकन बर्रा का मसाला रेडी करते हैं हाफ कप दही में बीटन दही है इसमें स्वाल टेस्ट एड करेंगे वन टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट व पाउडर वन टीस्पून रेचिली पाउडर आफ टीस्पून ब्लैक पेबर पाउडर आफ टीस्पून जीरा पाउडर हाफ टीस्पून गरा मसाला पाउडर वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर यहां पर मैने अनियन हरा धन्या ग्रीन चिली का मसाला रेडी कर लिया इस के अधिए पास टाइम हो तो मैकस्मिम टाइम दो गहंटा है तो आप दो गहंटे की नाभी से मानिट कर सकते हैं यहां पर हमने तंदूरी पीसे को अच्छे से डीप कर्स दे थी हैं चाकि चिकन हमारी अंदर तक अच्छे से मैइनिट हो जाए अब हम अपने मसाला इस मैट करेंगे यहां पर मसाला मैं अच्छे से अंदर-tank कोट कर दिया है हाथों से ट्रे मे उखेंड्य ट्रे मुझे चोटी पर रही थी यहां पर मसाला मैं शे से कोट कोट कर दिया है कम एक गंड़े के नहीं incoming का फ्रुड़ कोट है फैसे त। यह ज़ई दू गंटे महीं या है ज़ल गंपे भाकर मीज़रीषक और किरीटिए चीन और जाने। तो थोड़ा सा मासाल हम उपड से और करेंगे जहां पर पर यहां यहां पर फनी चिकन को 12-12 मिनिट के दोनों दशल्य तरब से गुक करेंगे इसे हम कबर कर देंगे उप 이에ैं सी ani के एक सदू दस करेंगे उसके बाद 10 बीनिट के निए अधर साइड से कुक करेंगे यह देखिए यहां पर हमाई चिकन एक साइट से कुखो गई है अची तरीके से अब हमेने से टॉन कर दिया है यहां दूसरे साइट से पख रहा है हम इसमें तोड़ा मक्खन और आड करतेंगे यहां पर हमाई चिकन बिल्कुल रेड़ी है दोनों तरफ से हम इसे कोईले का दुआ देंगे कोईले का दुआ है अच्छी तरह से पुरा दे लिया है इसमें वह इसे निकाल लेंगे यूजिली जो चिकन बर्रा हम लोग शादियों में खाते हैं वह बाबीक्यू होता है अगर आपके पास बाबीक्यू ग्रिल है तो आप इसे बाबीक्यू करें या तो यही प्रोसीजर जिसे मैं कर रही हूँ वैसे अब मेरे इस प्रोसीजर को फॉलो करें आपको मा की जैसा ही फ्लेवर आएगा सारे टिका पीसिस के साथ बंदूरी पीसिस के साथ हम ऐसे ही कर लेंगे कि यहां पर हमारे आज की डिश चिकन बढ़ा बिल्कुल रेडी है डायरेक्ली ग्रिल करने के बाद कितना अच्छा टेक्च्छर आ गया इसका इसे आप सालर के साथ सौफ करें लेमिन है तेमेटो रिंग से अनियन ब्रिंग से अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज अच्छे लाइक और शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें till then see you with our next recipes Allah Hafiz